नमस्कार दोस्तों, study iq में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे जूलॉजिकल सर्वे ऑफ India द्वारा रिलीज करी गई एक रीसेंट रिपोर्ट के बारे में। इस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि Malayan giant squirrel प्रजाति भारत में 2050 तक एक्सटिंक्शन के खतरे पर पहुंच सकती है। ऐसा क्यों हो रहा है और इस स्पीशीज की इंपॉर्टेंस क्या है, इसके बारे में थोड़ा हम जानेंगे। याद रखिए, जो भी स्पीशीज न्यूज में रहती है उसके एग्जाम्स में पूछे जाने की संभावना बढ़ जाती है। तो इस स्पीशीज के बारे में बेसिक आइडिया आपको होना चाहिए, इसका हैबिटेट क्या है, आईयूसीएन स्टेटस क्या है रेड लिस्ट में, इन सभी बातों को मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो में। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर महिपाल राठौड़ हैंडल पर फॉलो कर सकते हैं और इसी नाम से आपको मेरा टेलीग्राम चैनल भी मिलेगा, तो आप यहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं मेरे लेक्चर्स के। studyIQ IAS exam की तैयारी के लिए एक स्मार्ट कोर्स लेकर आया है जो आप मोबाइल फोन और कंप्यूटर दोनों पर अवेल कर सकते हैं। इस कोर्स में 1300 प्लस वीडियोस हैं। इट्स अ comprehensive कोर्स जो आपको Pre + Mains की पूरी तैयारी करवाएगा और इस कोर्स के कई फीचर्स हैं जिनको आप हमारी ऐप पर जाकर डिटेल में देख सकते हैं। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ India ने पहली बार Malayan giant squirrel प्रजाति पर एक सर्वे किया। पहली बार डिटेल्ड स्टडी हुई है इस स्पीशीज पर India में और इसका जो मेन एरिया है वो है नॉर्थ ईस्ट India, वहां पर ये पाई जाती है। वहां पर इसके एक्सटिंक्शन का खतरा बहुत ज्यादा है अगले 30 सालों में। ये स्टडी कहती है कि squirrel के नंबर्स 90% तक कम हो सकते हैं 2050 में, यानी कि आने वाले 30 साल में ही 90% पॉपुलेशन इसकी कम हो सकती है। और अगर अभी स्टेप्स नहीं लिए गए तो हो सकता है कि ये एक्सटिंक्ट भी हो जाए आने वाले कुछ डेकेड्स में। और ये जो squirrel है Malayan giant squirrel, ये फॉरेस्ट हेल्थ इंडिकेटर स्पीशीज है, यानी कि ये स्पीशीज बताती है कि ओवरऑल फॉरेस्ट की हेल्थ कैसी है। अगर ये स्पीशीज की नंबर अच्छे हैं इसका मतलब पूरा फॉरेस्ट अच्छी कंडीशन में है, नंबर्स कम हो रहे हैं इसका मतलब कोई ना कोई, अ, कॉज है जिसके कारण जंगल प्रॉपरली प्रिजर्व या कंजर्व नहीं किया जा रहा। और ये species under severe threat for existence है अकॉर्डिंग टू द ZSI report. ये गिलहरी की प्रजाति, जैसा कि नाम ही आपको बता रहा होगा, giant squirrel है, बड़ी गिलहरी है जो आमतौर पर आप और हम अपने घरों के आसपास, अ, सिटीज में या गांव में देखते हैं। ये उस squirrel से थोड़ी सी अलग है, ये आपको घरों के आसपास नजर नहीं आएगी अर्बन एनवायरनमेंट्स में। ये एक पर्टिकुलरली जंगल में रहने वाली स्पीशीज है और ये giant squirrel इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी साइज काफी बड़ी होती है, 1 से लेकर 3 किलोग्राम तक इस squirrel का वजन होता है। और ये, अ, इसको साइंटिफिक नाम है इसका राटूफा बाइकलर। बाइकलर क्यों कहा जाता है इसे? क्योंकि आप देखिए ऊपर का जो इसका कलर है ये ब्लैक है, लेकिन ये अंडर बॉडी जो है इसकी ये पूरी क्रीम कलर की होती है, तो इसलिए दो कलर होते हैं इसमें, ब्लैक और क्रीम या फिर लाइट ब्राउन जो भी आप कहना चाहो, तो इसीलिए इसको कहते हैं रैटूफा बाइकलर। भारत में दो और giant squirrel की प्रजातियां हैं जिनके बारे में मैं आपको आगे इस लेक्चर में बताऊंगा, लेकिन अभी जो ये स्टडी हुई है याद रखिएगा ये इस black giant squirrel पर हुई है जिसको हम मलयन giant squirrel भी कहते हैं। तो मलयन इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि इसका जो मेन एरिया है वो आप देख सकते हैं, जो मलेशिया देश है, मलय पेनिनसुला है, यहाँ पर ये बहुतायत में पाई जाती है, इसीलिए इसको Malayan Giant squirrel कहा जाता है। वैसे इसका पूरा साउथ ईस्ट एशिया का जो भाग है ये इन पूरे एरियाज में मिलती है, और भारत में आप देखेंगे मोस्टली नॉर्थ ईस्ट India का जो पोर्शन है और वहाँ पे ये देखने को मिलती है। तो इसका जो नेटिव है वो भारत में क्या है, नॉर्थ ईस्ट India के जंगल, और ये मोस्टली रहती है एवरग्रीन, सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट में, from elevations of 50 metre to 1500 metre above sea level. Southern China, Thailand, Laos, Vietnam, Burma, Malayan peninsula, Sumatra, Java, ये सभी इसके एरियाज हैं, हैबिटेट हैं। भारत में 20% पॉपुलेशन इस squirrel की 1500 से 2700 मीटर के एलिवेशन में यानी पहाड़ों में है, और बाकी प्लेन्स या फिर 1500 मीटर तक की हाइट वाले रीजन्स में है। IUCN रेड लिस्ट में अगर आप इस स्पीशीज को देखेंगे तो 2016 में इसे डाला गया था नियर थ्रेटेंड लिस्ट में, लेकिन याद रखिएगा ये इसकी ग्लोबल स्टेटस होती है, ये भारत में नहीं है, क्योंकि आप इसका जब डिस्ट्रीब्यूशन देखोगे तो ये लगभग 7-8 देशों में मिलती है, तो इन सभी देशों में ये नियर थ्रेटेंड है। लेकिन अगर भारत की हम बात करें तो ZSI की रिपोर्ट ये कह रही है कि अगर हमने सही स्टेप्स नहीं उठाए तो ये आने वाले 30 सालों में extinct हो सकती है। भारत में इस वक्त ये उत्तर पूर्वी राज्यों में सिक्किम, असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, नागालैंड और वेस्ट बंगाल में पाई जाती है। इस मैप में आप इसका एरिया देख सकते हैं। याद रखना मिजोरम और त्रिपुरा में ये नहीं इसका एरिया है, और मणिपुर में भी इतना नहीं है, बाकी जितने भी स्टेट्स हैं उन सब में ये हम देख सकते हैं। लेकिन अगर सही कदम नहीं उठाए गए समय रहते तो इसका एरिया केवल सदर्न सिक्किम और नॉर्थ बंगाल तक सिमट कर रह जाएगा, यानी कि ये वाला जो रीजन है अल्टीमेटली ये यहीं पर सिकुड़ कर रह जाएगी, क्योंकि यहाँ पर फॉरेस्ट थोड़े ज़्यादा डेंस हैं और सदर्न सिक्किम पहाड़ी एरिया भी आ जाता है। तो ये वाला जो एरिया है केवल यहाँ तक इसकी पॉपुलेशन रह जाएगी, बाकी सारे एरियाज में इसकी पॉपुलेशन, इसका हैबिटाट काफ़ी दबाव में है। ऑलरेडी भारत में 43% जो इसका एरिया है, ओरिजिनल हैबिटाट है, केवल उतना ही 43% ही अब फेवरेबल बचा है जहां पर ये आराम से रह सकती है। तो ये जो एरिया आपको इस मैप में दिख रहा है, इसमें ऐसा नहीं है कि पूरे राज्य में सभी जगह ये squirrel मिलती है। इस एरिया में भी अब केवल 43% रीजन, आधे से भी कम एरियाज में ऐसे हालात हैं कि ये squirrel की पॉपुलेशन आराम से सर्वाइव कर सके, और 2050 तक ये जोन और कम होकर केवल 3% रह जाएगा, केवल सिक्किम और नॉर्थ बंगाल वाला एरिया रह जाएगा। अब Malayan Giant squirrel के बारे में कुछ बेसिक बातें आपको बता दें तो ये दुनिया की सबसे बड़ी गिलहरी की प्रजातियों में से एक है। This is one of the world's largest squirrel species. ये डायर्नल है, डायर्नल का मतलब दिन में एक्टिव रहते हैं वो प्राणी। आर्बोरियल यानी कि ये पेड़ों में ऊपर रहते हैं, टहनियों में रहते हैं, उनको कहते हैं हम आर्बोरियल। और हर्बीवोरस यानी कि जो घास फूस पेड़ पत्ती खाते हैं उनको हर्बीवोरस रोडेंट कहते हैं। तो इसकी अपर बॉडी होती है डार्क ब्लैक कलर की, इसीलिए इसको black giant squirrel भी कहते हैं। लेकिन इसकी जो अंडर बॉडी है नीचे से ये बिल्कुल हल्के रंग की होती है, पेल कलर होता है। और इसकी खासियत यह है कि इसकी टेल, इसकी पूंछ बहुत बड़ी होती है, ऑलमोस्ट इसकी बॉडी जितना वेट तो इसकी पूंछ का होता है।
तो इसका जो वजन है वो आमतौर पर एक से सवा किलोग्राम तक होता है, लेकिन कुछ कंडीशंस में तीन किलो तक की भी squirrels देखी गई हैं, लेकिन एवरेज जो है, एवरेज एक से सवा किलो का वेट होता है। अगर आप इसको हमारे आसपास, घरों के आसपास मिलने वाले squirrel से कंपेयर करो तो उसका वेट केवल डेढ़ सौ ग्राम होता है, तो ये उससे लगभग सात गुना ज्यादा वजनी है। इस giant squirrel का ओवरऑल एरिया जो है पूरी दुनिया में, उसका साढ़े आठ प्रतिशत भारत में आता है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये ऑलरेडी नियर थ्रेटेंड पर है। भारत में ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत प्रोटेक्टेड है स्पीशीज, लेकिन फिर भी इसकी आबादी पिछले दशकों में, दो दशकों में तीस प्रतिशत तक कम हो चुकी है। थर्टी परसेंट डिक्लाइन ऑलरेडी हम देख चुके हैं सन दो हज़ार से सन दो हज़ार बीस के बीच में। इसकी पॉपुलेशन कम होने का सीधा लिंक है फॉरेस्ट कवर के साथ। अब दो हज़ार तेरह तक तो नॉर्थ ईस्ट India में फॉरेस्ट कवर बढ़ रहा था, लेकिन दो हज़ार तेरह के बाद से फॉरेस्ट कवर डिक्रीज हो रहा है। इनफैक्ट दो हज़ार उन्नीस की जो state of the forest report है उस पर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो भी बनाया था, आई थिंक एग्जैक्टली एक साल पहले बनाया था। आप उस वीडियो को जरूर देखिए, उसमें भी ये बातें बताई गई है कि फॉरेस्ट कवर किस प्रकार से नॉर्थ ईस्ट India में डिक्लाइन हो रहा है। और Malayan giant squirrel का एरिया ही वही है, और ऊपर से इसको सर्वाइव करने के लिए बहुत घने जंगल चाहिए, ऐसे जंगल चाहिए जो कम से कम बीस साल पुराने हो, तो ये ऐसे प्राइमरी फॉरेस्ट में ही सर्वाइव कर सकती है। लेकिन अनसस्टेनेबल हंटिंग, फार्मिंग और ओवरऑल जो इंसानों की डिपेंडेंसी है जंगल पर बढ़ रही है, उसके कारण इसका एरिया सिमटता जा रहा है। तो अगर हम इन सभी फैक्टर्स को पॉइंट आउट कर दें लिस्ट में, तो पहला फैक्टर आ जाएगा डिफॉरेस्टेशन, दूसरा है फ्रेगमेंटेशन ऑफ फॉरेस्ट। अगर जंगल हैं भी तो वो फ्रेगमेंटेड होते जा रहे हैं, एक से दूसरे एरिया के बीच में सड़कें आ गई, कट ऑफ हो रहे हैं एरियाज। तीसरा crop cultivation and over harvesting of food. चौथा इलीगल ट्रेड, इनको मार के बेचा भी जाता है फर एटसेट्रा के लिए। और पांचवा हंटिंग फॉर कंजम्पशन। और ये जो slash and burn jhum cultivation चलता है वो भी इसके हैबिटेट को काफी नुकसान पहुंचाता है। अब हम बात करते हैं दूसरे दो giant squirrel स्पीशीज के बारे में। भारत में टोटल तीन giant squirrel स्पीशीज देखने को मिलती हैं। तो एक तो मलयन या black giant squirrel हो गई, दूसरी है indian giant squirrel और तीसरी है grizzled giant squirrel. ये जो दोनों प्रजातियां हैं ये हमें देखने को मिलती हैं पेनिनसुलर India में, दक्षिण भारत में, लेकिन इनकी भी पॉपुलेशन गिर रही है। दो हज़ार उन्नीस में एक सर्वे हुआ था चिन्नार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में जो केरल में स्थित है, और वहां पे ये पाया गया कि grizzled giant squirrel की पॉपुलेशन भी ऑलमोस्ट पचासी परसेंट तक गिर चुकी है। तो grizzled giant squirrel का साइंटिफिक नेम होता है रैट्यूफा मैक्रोयूरा, और ये इस प्रकार की नजर आती है, पेड़ पे आपको दिख रही है। इसकी बॉडी पूरी तरह से ब्लैक नहीं है। अब ये सदर्न India और श्रीलंका में एंडेमिक है और इसको सर्वाइव करने के लिए चाहिए राइपेरियन हैबिटेट। राइपेरियन का मतलब है कि नदियों के आसपास ये सर्वाइव करती है। तो ये भारत में बेस्ट हमें देखने को मिलती है। दो नदियां हैं जो निकलती हैं वेस्टर्न घाट से और आगे जाके अल्टीमेटली कावेरी नदी के अंदर उसकी ट्रिब्यूटरीज में जाके मिल जाती हैं, चिन्नार और पम्बन नदियां। तो ये पंबार और चिन्नार नदियां हैं जो केरल और तमिलनाडु का बॉर्डर बनाती हैं। तो इस एरिया में आपको ये giant squirrels देखने को मिलेगी, grizzled giant squirrel, और ये अल्टीमेटली दोनों नदियां अमरावती नदी बनाती हैं, अमरावती जाकर कावेरी में आगे मिल जाती है। तो ये केरल और तमिलनाडु का बॉर्डर है, ओके। और ये इसका परफेक्ट हैबिटेट है, रिवराइन, रिवराइन या राइपेरियन हैबिटेट।
तीसरी स्पीशीज है Ratufa indica, Indian giant squirrel. ये काफी जगह देखने को मिलती है, पूरे पेनिनसुला India में आप इसे जगह जगह देख सकते हैं। या तो ये डेसिडियस फॉरेस्ट में भी दिख जाएगी, एवरग्रीन फॉरेस्ट में भी दिख जाएगी, शोला फॉरेस्ट में भी दिख जाएगी, तो महाराष्ट्र में भी ये काफी देखने को मिलती है। तो इसका कलर अलग अलग प्रकार का होता है और तीनों के अंदर कुछ थोड़े से चेंजेस हैं। तो वैसे आप देखोगे जीनस तो सेम ही है, लेकिन स्पीशीज नेम सबके अलग अलग हैं। अब एक समय में ऐसा बताया जाता है कि भारत में इसकी दस सब स्पीशीज होती थी, लेकिन अब केवल तीन ही हमें नजर आती हैं, यानी कि बाकी की सब स्पीशीज तो अब गायब हो चुकी हैं, उनके ऊपर कोई बहुत ज्यादा डिटेल स्टडीज ही नहीं हुई। जाते आते कुछ पॉइंट्स हैं जो याद रखिएगा, ये exam में पूछे जाने की पूरी संभावना रहेगी। giant squirrel नॉक्टर्नल होती है या डायर्नल, तो याद रखना ये डायर्नल होती हैं, दिन में एक्टिव होती हैं। एक फ्लाइंग squirrel की स्पीशीज और अलग होती है, वो होती है नॉक्टर्नल, वो रात को एक्टिव रहती है। और ये सभी आर्बोरियल हैं और हर्बीवोरस हैं, जस्ट लाइक फ्लाइंग squirrel. इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। Thank you very much for watching this, have a great day.